जय श्री राधे कृष्णा। मैं भी कृष्णा Gharelu Nuskhe Maa Ke चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आज हम बात करेंगे हड्डियों की। हड्डियों में कैल्शियम की कमी हो जाती है या हड्डियों में जोड़ों में दर्द हो जाता है, अकड़न हो जाती है, यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस तक भी अगर हो जाता है, बहुत सारे ट्रीटमेंट कर चुके, बहुत सारी एक्सरसाइज कर चुके, लेकिन आपको आराम नहीं आ रहा हो, तो कुछ घरेलू ऐसी चीज़ें हैं जिनका सेवन करने से आपकी हड्डियों में लचीलापन आता है, जोड़ों में अकड़न और जोड़ों का दर्द दूर हो जाता है, और यहाँ तक कि अगर आपकी स्थिति ऑस्टियोपोरोसिस तक भी पहुंची है तो उसको भी वहीं की वहीं थम जाती है और धीरे-धीरे उसकी हीलिंग होने लगती है। कुछ मात्र खाने की चीज़ों में आपको परिवर्तन करना होता है। आज की video में ऐसा ही एक नुस्खा लेकर मैं आपके बीच में, चलिए झटपट video प्रारंभ कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले नुस्खों का नोटिफिकेशन आपको मिले। सबसे पहले बात कर रही हूँ हड्डियों में दर्द की, जोड़ों में अकड़न की और हड्डियों के कमज़ोर हो जाने की। जब हड्डियाँ बहुत कमज़ोर हो जाती हैं या दर्द करने लगती हैं या जोड़ दुखने लगते हैं तो फर्स्ट पहला तो ये होता है कि आप उन्हें एक्सरसाइज ज़रूर करें जिससे उनका लचीलापन बना रहे। जैसे जैसे हड्डियाँ हार्ड होंगी फिर उनको सीधा करना मुश्किल हो जाता है और उनमें दर्द होता है। एक बात तो ये कि हमें अपने लिए एफर्ट करना है, अपनी हड्डियों की मजबूती के लिए एफर्ट करना है, अपने खान पान को ध्यान करना है और अपनी एक्सरसाइज पर पूरा पैर पर, पैरों को भी आप कुर्सी पर सीधे बैठकर आगे पीछे आगे पीछे करें। हालांकि आप करते होंगे, लेकिन फिर भी अपनी एक्सरसाइज सर्दियों में बरकरार रखें। सर्दियों में ये ना सोचें कि हमारे हाथ पैर चल नहीं रहे हैं, गर्म कैसे हम करें, ज़रूर करिएगा। इसके साथ साथ कहा जाता है कि गोंद जो होता है वो हड्डियों के अंदर लचीलापन लाता है। तो गोंद के लड्डू अगर गर्म दूध के साथ खाया जाता है तो वो आपकी हड्डियों को सर्दियों में आपकी हड्डियों के लिए रामबाण का काम करता है। पालक का और गाजर का जूस भी हड्डियों को ताकत देने में बहुत फ़ायदा करता है। इसके साथ साथ कद्दू के बीज बाजार में मिलते हैं, आप उनका सेवन करें, नहीं तो सोयाबीन का सेवन करें, और फिर नहीं तो तिल तो एक ऐसा, उम, ऐसी वस्तु है, मैं कहूँ ऐसी खाने की चीज़ है जिसमें कि भरपूर कैल्शियम है, विटामिन है, प्रोटीन है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, हज़ारों चीज़ें उसमें ऐसी हैं, इतना न्यूट्रिशन है तिल के अंदर। यदि तिल को खाया जाता है तो आपकी हड्डियां मजबूत हो जाती हैं। तिल का सेवन आपको बताऊं तो हंड्रेड एम एल, सिर्फ हंड्रेड एम एल तिल अगर आप यूज़ अपने खाने में प्रतिदिन इस्तेमाल करते हैं तो आपको एक दिन में जितना कैल्शियम चाहिए उतनी पूर्ति वो कर देता है। मात्र हंड्रेड एम एल कैल्शियम, वो सॉरी तिल। तो तिल को किसी भी तरह आप खा सकते हैं। तिल को भून कर आप रख लिए, पीस के, हाँ तिल को साबुत कहते हैं नहीं खाना चाहिए, क्योंकि साबुत तिल जो होता है वो अपनी पूरी प्रॉपर्टीज बॉडी को नहीं दे पाता है और इसी तरह ही शरीर में से निकल जाता है बाहर।
लेकिन अगर आप तिल को भून कर हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं और उसके बाद उसको पीस लेते हैं, यानी चाहे हाथों से भी मसल लेते हैं, उसका पाउडर बना लेते हैं, उसको गुड़ के साथ खा सकते हैं, तो खा लीजिए। अगर शुगर की परेशानी है तो आप खाली वो जो आपने पीस के रखा है एक पाउडर, एक चम्मच तिल का पाउडर दूध के साथ ऐसे भी लेंगे तो वो पूरा वही काम करेगा जो आपकी हड्डियों को चाहिए। तो अपनी हड्डियों की मजबूती के लिए, अपनी हड्डियों की ताकत के लिए तिल का सेवन, गुड़ का सेवन, क्योंकि सर्दी है तो इसलिए प्रचुर मात्रा में तिल है बाजार में और आपको डाइजेस्ट भी हो जाएगा और पूरा फायदा देगा, वो भी यूज़ कर सकते हैं। सोयाबीन जितना अपनी डाइट में शामिल करें वो भी कर सकते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां तो आप खाते ही खाते होंगे तो, लेकिन और कद्दू के बीज भी बाजार में मिले तो उन्हें भी ले आइएगा, उनको भी रोस्ट कर लीजिएगा, पीस के रखिएगा और दूध के साथ लीजिएगा। हड्डियों से संबंधित परेशानियां आपकी, मतलब आप इनका सेवन करना शुरू करेंगे, जो बढ़ती परेशानियां पहले वो रुकेंगी। एकदम ये नहीं है कि आपके एकदम सारे जोड़ ठीक हो गए, आपने एक दिन खाया, नहीं, पहले तो जो बीमारी आपकी बढ़ रही है वो बढ़नी रुकेगी वहीं की वहीं। जब वो रुक जाएगी फिर उसके बाद वो घटनी शुरू होगी, और जब एक बार घटनी शुरू हो जाएगी तो घटेगी भी बीमारी और खत्म भी हो जाएगी और फिर दोबारा होगी भी नहीं। ये वो चीजें हैं जो आपके शरीर के ऊपर इतना पॉजिटिव काम करते हैं। आजमा कर देखिए। आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। आशा करती हूँ नुस्खा आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। मिलती हूँ एक और जबरदस्त नुस्खे के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना अच्छा है अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और इस तरह के तमाम वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.